दोस्तो एक बर फिर से स्वागत है असरदार नुसके के एक और फिर से फिशोड में दोस्तो हर बरी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बटर काने के यानि मक्खन काने के सौकीन होते हैं और इतना सौखीन होते हैं कि butter और मक्कन की मातरा इतना जादा यूज करते हैं जो उनके सेहत के लिए खराब होने लगता है लेकिन इसके बावजूद अगर वो सुध है तो आपके जीवन के लिए आपके सेहत के लिए काफी बहतर साबित हो सकता है लेकिन अगर उसमें और सुधी है तो वो हो सकता है कि थोड़ा सा उसका खाना आपके जीवन के लिए और आपके प्राण के लिए संकट भी पैदा कर सकता है तो दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे और जाननी की कोशिस करेंगे कि कौन से ऐसे तरीके हैं जिसका इस्तमाल करके आप बटर के सुधता के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं आज इस वीडियो में मैं तीन ऐसे step के बारे में बात करूँगा, जिस तीन step से आप बटर के सुधता को ना सिरुफ परमाडित कर सकते हैं, बलकि आप खाने से पहले उसे try करके आप बहतर से बहतर से बहतर सेहत रख सकते हैं. तो चली शुरू करते हैं और जानते हैं कि इसमें सबसे पहला trick क्या है, सबसे पहले आपको बरतन में एक चमच मखन को गरम करना है, और जैसे ही वो पिघलता है, तो उसके color को check करना है, अगर वो dark brown color का हो गया, इसका मतलब कि वो सुध है, लेकिन अगर उसमें सिरफ पिलाप वाला butter नहीं है, इसलिए वो आपके लिए, आपके सिहत के लिए नुकसाम दैक साबित हो सकता है, अब दूसरे जो tricks है, वो यह है, कि आप जो है, किसी container में butter के cube को रखें, और नारियल के तेल को मिलाएं, और उन दोनों को गरम करें, और गरम करने के बाद उन्हें फ्रीज जमता है, तो इसका मतलब यह है, कि इसमें impurity पक्ता पड़ा हुआ है, अगर ऐसा नहीं होता, सुध बटर होता, तो वो नारियल के तेल में mix हो जाता, और जैसे mix हो जाता, तो आपको layer by layer, उसका design जो है, वो देखने को नहीं मिलता, अगर ऐसा हो रहा है, तो इसका मतलब य है, कि आपका नारियल का जो, आपका जो butter है, वो pure नहीं है, इसके बात बात करते हैं, तीसरे और आखरी सबसे बहतर tricks की, इसके लिए नहीं आपको कहीं गर्म करने की जरूरत है, नहीं boiler में रखने की जरूरत है, आप butter के cube को आपने हाथ पे रखें, और अगर butter का cube आपके body temperature से, आपके body temperature से गलना शुरू हो जाता है, इसका मतलब यह है कि वो सुद्ध है, अगर उसमें impurity रहेगी, तो वो आपके body temperature से कभी भी पिगलेगा नहीं, तो अगर आप butter के सोखीन है, और आप इसका इसका इस्तमाल करते हैं, तो इन तीनों में से किसी एक method को जरूर ट्र कर सकती है, तो दोस्तों कैसा लगए वीडियो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो लाइक कीजिए, सेर कीजिए, और सब्सक्राइब कर लिजिए इस चैनल को, ताकि इसी तरह के information सबसे पहले आपको भेज दिया जाएं, और आप उसे enjoy कर सकें, तो दोस्तों धन्य अबाद,